के के पाठक के राहों पर चल रहे bihar के नए acs doctor S.Siddarth. नमस्कार और आदाब आप तमाम दर्शक बंधुओं को, मैं हूं एस के चौधरी। दोस्तों, bihar के तमाम शिक्षकों की निगाहें नए acs doctor S.Siddarth की ओर इसलिए टिकी थी कि एक बार फिर से तमाम शिक्षकों के लिए, साथ ही साथ तमाम छात्रों के लिए भी कम से कम पाँच दिनों की गर्मी की छुट्टी जरूर प्रदान की जाएगी। इसका कारण ये था कि bihar में अभी भी हीट वेव जारी है और भीषण गर्मी जारी है। लेकिन acs द्वारा जब ही तमाम जिलाधिकारियों को यह दिशा निर्देश दिया गया कि आप अपने स्तर से ही bihar के तमाम विद्यालयों को बंद या फिर खुला रख सकते हैं, उन्होंने जिलाधिकारियों को यह दिशा निर्देश दिया कि जिस जिले में तापमान 40 डिग्री से ऊपर सेल्सियस हो, उसी जिले के विद्यालयों को बंद किया जा सकता है, लेकिन सिर्फ व सिर्फ छात्रों के लिए। और इतना ही नहीं, छात्रों के लिए भी सिर्फ व सिर्फ 19 जून 2024 तक ही बंद किया जा सकता है। जब ही acs doctor S.Siddarth द्वारा तमाम जिलाधिकारियों को ऐसा दिशा निर्देश दिया गया, तमाम जिलाधिकारियों ने अपने स्तर से पत्र निकालते हुए विद्यालयों को खुला रखने का आदेश दिया, जिसमें छात्र उपस्थित नहीं रहेंगे, परंतु शिक्षक और कर्मी निश्चित रूप से विद्यालय में उपस्थित रहेंगे। साथियों, नए acs doctor S.Siddarth द्वारा उठाए गए ऐसे कदम को देखते हुए bihar के गलियों गलियों में अब यह खबर चलने लगी है कि नए acs भी अब के के पाठक के राहों पर ही चलना शुरू कर दिए हैं, क्योंकि ऐसे ऐसे फरमान जारी किए जा रहे हैं जो के के पाठक के फरमानों से भी ऊपर का फरमान होता है। दोस्तों, इसके क्रम में खबरें ये चलने लगी है कि bihar सरकार यानी माननीय मुख्यमंत्री को विश्लेषण के दरमियान किसी के द्वारा ये बातें कह दी गई है कि शिक्षकों के ऊपर इतना प्रहार किया गया, शिक्षकों की छुट्टियां को रद्द कर दिया गया, शिक्षकों को किसी भी प्रकार की राहत नहीं प्रदान की गई, जिसका नतीजा हुआ कि bihar में माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार को एक बहुत बड़ा चुनावी फायदा हुआ और किंग मेकर बनने में उनके सपने साकार हुए। दोस्तों, खबरें ये चल रही है कि माननीय मुख्यमंत्री इन्हीं बिंदुओं को आत्मसात करते हुए शिक्षा विभाग को नए acs के द्वारा साधना शुरू कर दिए हैं। यानी उनका मानना है कि शिक्षकों पर अगर कहर जारी रहता है तो इससे माननीय मुख्यमंत्री को चुनावी फायदा होगा और इसका नज़र bihar विधानसभा की ओर माननीय मुख्यमंत्री का है, जिनके मन में भली भांति ये बातें बैठ चुकी है कि शिक्षकों के ऊपर कार्रवाई के कारण ही बाहरी आम जनताओं ने माननीय मुख्यमंत्री को काफ़ी हद तक सपोर्ट किया है। लेकिन हकीकत ये नहीं है दोस्तों, वो तो हर किसी को पता है कि आखिर माननीय मुख्यमंत्री किंग मेकर की भूमिका निभा रहे हैं तो इसमें किसकी सबसे ज़्यादा भूमिका है। दोस्तों, खबरें ये भी चलाई जा रही है कि नए acs doctor S.Siddarth द्वारा जिला के जिला शिक्षा पदाधिकारियों की शक्ति को समाप्त किया जा रहा है। उसका उदाहरण देते हुए ये कहा जा रहा है कि जहां गर्मी की छुट्टी के लिए नए acs द्वारा तमाम bihar के जिला शिक्षा पदाधिकारियों से सुझाव मांगा जाता है, वहीं जब विद्यालयों को छुट्टी देने की बात आती है तो उन्हें नज़रअंदाज कर दिया जाता है और तमाम जिला पदाधिकारियों को ही विद्यालयों को बंद रखने या फिर खुले रखने का आदेश देते हैं। यानी सुझाव लेना हो तो जिला शिक्षा पदाधिकारियों द्वारा सुझाव लिया जाए और जब विद्यालयों को बंद करने या फिर चालू रखने की बात आए तो ये शक्ति जिला पदाधिकारियों को दे दिया जाए। यानी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को शक्तिहीन बनाने का प्रयास किया जा रहा है। वही दोस्तों, हमारा जो मानना है और जो हमारा विश्लेषण कहता है, तमाम शिक्षकों को 11 जून 2024 से लेकर 15 जून 2024 तक ही छुट्टी प्रदान की गई थी। रही बात 16 जून की, तो 16 जून को रविवार था और 17 जून 2024 को हिंदी माध्यम विद्यालय में बकरीद की छुट्टी प्रदान की गई थी। और दोस्तों, वहीं उर्दू माध्यम विद्यालय की बात कर ली जाए तो उर्दू माध्यम विद्यालयों में 19 जून 2024 तक बकरीद की छुट्टी प्रदान कर दी गई है। यानी उनका अपना अधिकार बनता है, उर्दू विद्यालयों का अपना अधिकार है और वह अपनी छुट्टी है, जिसके तहत वे तमाम विद्यालय के शिक्षक और छात्र 19 जून 2024 तक छुट्टी पर रह सकते हैं। इसमें सरकार की कोई कृपा नहीं है और विभाग की कोई कृपा नहीं है। शिक्षक और छात्र सिर्फ अपनी छुट्टी का उपभोग कर रहे हैं। इसी बिंदुओं को देखते हुए तमाम हिंदी माध्यम के विद्यालय, जिसे सिर्फ 17 जून 2024 के लिए ही बकरीद की छुट्टी प्रदान की गई थी, 18 और 19 जून दो दिन विद्यालयों को खोलना अनिवार्य था, क्योंकि 19 जून तक उर्दू माध्यम विद्यालयों की छुट्टी है और वह उनकी अपनी छुट्टी है, तो हिंदी माध्यम के विद्यालयों को आखिर कैसे गर्मी छुट्टी प्रदान की जा सकती है। bihar सरकार की ओर से यानी acs डॉक्टर S.Siddarth के द्वारा अगर कोई पत्र निकाला जाता है तो वह तमाम विद्यालयों के लिए लागू होता है, चाहे हिंदी माध्यम हो या फिर उर्दू माध्यम हो। लेकिन अभी गर्मी की छुट्टी प्रदान कर दी जाती है तो एक बार और उर्दू माध्यम के विद्यालयों के शिक्षकों का कहना होगा कि हमने 18 और 19 जून को अपनी छुट्टी का उपभोग किया है, गर्मी छुट्टी का उपभोग नहीं किया है, इसलिए हमें दो दिनों का अतिरिक्त गर्मी छुट्टी मिलनी चाहिए। इन बिंदुओं को देखते हुए और एक रूपता स्थापित करने के उद्देश्य से हमारा जो विश्लेषण कहता है, acs डॉक्टर S.Siddarth ने bihar के सभी विद्यालयों को खुला रखने का आदेश दिए हैं और इस रूप में आप देख सकते हैं कि हर हाल में उन्होंने दिशा निर्देश जारी किया है तमाम जिलाधिकारियों को कि विद्यालय अगर बंद किए जाते हैं छात्रों के लिए ही तो सिर्फ 19 जून 2024 तक ही बंद किया जाए, इससे अधिक अवधि के लिए नहीं। तो इससे स्पष्ट हो गया कि हर हाल में 19 जून तक एक रूपता कायम रहेगी, जहां उर्दू माध्यम के विद्यालय के शिक्षक और छात्र अपनी छुट्टी का उपभोग कर रहे हैं, तो इधर हिंदी माध्यम के लिए इसे गर्मी की छुट्टी में परिणत नहीं किया जा सकता है। हाँ, रही बात गर्मी की, अगर तापमान ज़्यादा रहता है, ये भी बात स्वाभाविक है कि bihar का कोई ऐसा जिला नहीं होगा जहां तापमान 40 डिग्री सेल्सियस से ऊपर नहीं होगा। अगर गर्मी इसी कदर रहती है तो निश्चित रूप से 20 जून 2024 से कम से कम पाँच दिनों की गर्मी छुट्टी अवश्य विद्यालयों को प्रदान की जाएगी, इतना मेरा विश्लेषण कहता है। लेकिन कई बिंदुओं पर देखने की ज़रूरत ये है कि प्रशिक्षण भी कराया जाना आवश्यक है। शिक्षा विभाग का ही आदेश है कि सभी शिक्षकों का छः दिवसीय एफएलएन प्रशिक्षण अनिवार्य है, अन्यथा उनको वार्षिक वेतन वृद्धि का लाभ दे नहीं होगा। तो इसलिए भी विद्यालयों को खुला रखा जा सकता है, लेकिन अगर 25 जून से भी विद्यालयों को खोला जाता है फिर भी जून महीने में ही छः दिवसीय एफएलएन प्रशिक्षण समाप्त हो जाती है। वहीं दोस्तों 14 जून 2024 को acs doctor S.Siddarth द्वारा एक पत्र जारी किया गया है और यह पत्र शिक्षा विभाग के लिए एक महत्वपूर्ण खबर बन गई है, जिस पत्र को लेकर कई सारी मीडिया द्वारा सवाल भी शिक्षकों के ऊपर उठाए गए हैं। यानी उस पत्र में इस बात का उल्लेख किया गया है कि टोल फ्री नंबर पर शिक्षकों से संबंधित इतने ज़्यादा शिकायत आ रहे हैं, जिसको देखते हुए तमाम जिला में एक नोडल पदाधिकारी नियुक्त करने का निर्णय acs doctor S.Siddarth ने लिए हैं और उनके देखरेख में ही तमाम विद्यालय के शिक्षकों की निगरानी होगी, जिसमें शिक्षकों की उपस्थिति और शिक्षण कार्य से संबंधित बिंदुओं की निगरानी अनिवार्य रूप से रखी गई है। दोस्तों, इस पत्र से यह सवाल खड़ा होता है कि 11 जून 2024 से 15 जून 2024 तक तमाम विद्यालयों को डॉक्टर S.Siddarth ने ही बंद कर दिए हैं, तो आखिर किसके द्वारा यह शिकायत किया गया कि विद्यालय में शिक्षक की उपस्थिति नहीं हो रही है? और उस शिकायत के आधार पर ही उन्होंने एक पत्र तमाम जिलाधिकारियों के नाम से प्रेषित कर दिया और यह उल्लेख कर दिया कि हर जिले में एक नोडल पदाधिकारी नियुक्त किया जाए। दोस्तों, कम से कम इन बिंदुओं पर विचार किया जाना चाहिए था कि आखिर विद्यालय बंद है तो शिकायतकर्ता शिकायत क्यों कर रहे हैं। इसका मतलब है या तो शिकायत करने वाले फर्जी शिकायत कर रहे हैं या फिर पत्र लिखने का एक विषय है जिसमें इस बात का उल्लेख किया गया है। यानी acs doctor S.Siddarth का मत है कि हर जिले में एक नोडल पदाधिकारी नियुक्त किया जाए, जिसके लिए उन्होंने पत्र में एक भाषा का प्रयोग करते हुए इन बिंदुओं का उल्लेख किया है। लेकिन सवाल उठता है कि शिक्षकों पर इतने शिकंजे क्यों? आखिर शिक्षक क्या विद्यालय में नहीं आते हैं? क्या शिक्षक विद्यालय से गायब रहते हैं? दोस्तों, आप सभी गौर कर सकते हैं और कम से कम शिक्षा विभाग के बड़े-बड़े अधिकारियों को ये जरूर सोचना चाहिए कि अगर शिक्षक विद्यालय से गायब रहते हैं तो जिस अवधि में विद्यालय में छात्रों के लिए छुट्टी दे दी गई है, उस अवधि के लिए शिक्षकों द्वारा शिक्षकों के लिए भी छुट्टी की मांग नहीं की जाती। अगर शिक्षकों को गायब रहने की आदत है, विद्यालय में छात्र ही नहीं है, तो तमाम शिक्षक यूं ही विद्यालय में अटेंडेंस बनाते और अपने घर की ओर प्रस्थान कर जाते। उनके द्वारा एक बार भी आवाज़ें नहीं उठाई जाती कि छात्रों के लिए जब छुट्टी प्रदान कर दी गई है तो शिक्षकों के लिए भी छुट्टी होनी चाहिए। कम से कम शिक्षा विभाग के अधिकारियों को इन बिंदुओं पर विचार जरूर करना चाहिए। गलत शिकायतें अगर कहीं से की जा रही है तो इस पर भी गंभीरतापूर्वक मंथन किया जाना चाहिए कि शिकायतें गलत है या फिर सही है। दोस्तों, रही बात शिक्षकों के लिए उलझन और झेलने की, तो bihar के नियोजित शिक्षक लगभग 20 वर्षों से शिक्षा विभाग को झेलते आ रहे हैं और यूं ही दो चार वर्ष झेलते झेलते शिक्षा विभाग को काट कर अपने घर वापस चले जाएंगे। ये हालात है शिक्षा विभाग की, और जिस हालात से bihar की शिक्षा विभाग वर्तमान में गुजर रही है उससे bihar के छात्रों का भविष्य कदापि नहीं बन सकता, यहाँ तक कि बिगड़ सकता है। दोस्तों, आपको सुनकर हैरत होगी कि बांका जिला पदाधिकारी ने पत्र निर्गत करते हुए लिखा है कि विद्यालय 19 जून तक बंद रहेंगे और वह सिर्फ छात्रों के लिए ही बंद रहेंगे। सभी शिक्षकों की उपस्थिति अनिवार्य होगी और शिक्षक निरीक्षण कार्य में सहयोग करेंगे। सवाल उठता है कि क्या निरीक्षण कार्य भी शिक्षकों के सहयोग से ही चलते हैं? जब एक जिलाधिकारी का मानना है कि निरीक्षण का कार्य किसी और कर्मी द्वारा किया जाता है और वो भी सफल तभी होता है जब उसमें शिक्षकों का सहयोग होता है, तो कैसे शिक्षकों पर यह सवाल उठाया जाता है कि शिक्षकों द्वारा कोई कार्य ही नहीं किया जाता है? निरीक्षण का कार्य दोस्तों निरीक्षणकर्ता का है और उपस्थित रहने का कार्य शिक्षकों का है। सभी को अगर अपने अपने कार्यों का ही दायित्व दिया गया है तो यह लिखने का कहीं से औचित्य नहीं बनता है कि शिक्षक उपस्थित रहेंगे और निरीक्षण में सहयोग करेंगे। लेकिन दोस्तों, इन तमाम बिंदुओं पर आप सभी का क्या राय है, आप अपनी राय भी कमेंट के माध्यम से अवश्य देंगे। हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और तमाम दोस्तों के पास शेयर कीजिए। और अब दीजिए अपने दोस्त एस के चौधरी को इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।